नमस्कार दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। इसमें आप ये देख रहे हैं मशीन जिसमें ये प्लास्टिक की पट्टी फेविक्विक से चिपका दी है। इससे क्या होगा कि जब हम ग्रेनाइट पत्थर की कटिंग करेंगे तो उस पर skratch नहीं आएँगे। दूसरी बात, जब हम कटिंग करेंगे तो उस पर फर्नल को क्लैम्प से एकदम फिक्स कर देंगे टाइट, जिससे कि फर्नल खिसकेगी नहीं और अपन की धार है जो एकदम क्लियर कटिंग होगी। क्योंकि अगर फर्नल को अपन ऊपर खड़े रह के पकड़ेंगे तो ग्रेनाइट पे जो पॉलिश की हुई है उसकी वजह से फर्नल इधर उधर खिसक सकती है। इसलिए फर्नल को क्लैम्प से ही टाइट करें जिससे कि फर्नल खिसकेगी नहीं और धार की कटिंग एकदम परफेक्ट होगी। कटिंग के लिए व्हील अच्छी क्वालिटी का इस्तेमाल करें जिससे कि कटिंग आसानी से होए, टाइम की बचत होए। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं धार की कटिंग कर रहे हैं। तो ग्रेनाइट में मशीन धीरे चलती है क्योंकि ग्रेनाइट का स्टोन हार्ड होता है। ग्रेनाइट की कटिंग करते समय ग्रेनाइट का पॉलिश पेटा है जो ऊपर की तरफ रखें, जिससे कि अपन जो कटिंग करते हैं तो उसकी धार एकदम क्लियर रहे, उसके कुर्रे नहीं जाएं और धार स्मूथ रहे। उल्टा करके काटेंगे तो क्या है, पॉलिश पेटे की धार फिर एकदम स्मूथ नहीं आएगी और धार क्लियरेंस नहीं होगी। और पानी भरपूर मात्रा में रखें जिससे कि कटिंग आसानी से होए। ये धार पूरी कटिंग हो चुकी है। अब आप देख सकते हैं इसकी धार की ये जो कटिंग की हमने, ये एकदम स्मूथ हुई है और कहीं पर भी इसके ना तो skratch आया है और ना ही कहीं पे उसके धार के कुर्रे उड़े हैं। अब अपन ग्रेनाइट को राइट एंगल में करने के लिए ये आपको दिख रही है गुणिया, जिसको कि बनाया गया है फर्नल से ही। तो इससे क्या अपन का स्टोन एकदम राइट एंगल में कटिंग होगा और सही कटिंग होगा। तो इसी के साथ नमस्कार दोस्तों एक बार आपका और बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। एक बार फिर आपसे कहना चाहूँगा वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।